नमस्कार, myself Malika Parvin, assistant professor, government law college Bikaner. आज हम एलएलबी फर्स्ट ईयर के सब्जेक्ट में मुस्लिम विधि मुस्लिम विधि पढ़ेंगे। तो मुस्लिम विधि में पिछले जो वीडियो थे, लास्ट जो वीडियो था, उसमें हमने देखा था कि वॉइड और इरेगुलर मैरिज में क्या डिफरेंस होता है। आज हम देखते हैं कि वैलिड और इरेगुलर मैरिज में क्या डिफरेंस होता है। तो सबसे पहले मुस्लिम विधि में वैध विवाह या वैलिड मैरिज को क्या बोलते हैं? सही, सही बोलते हैं। और इरेगुलर या अनियमित विवाह को क्या बोलते हैं? फासिद बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फासिद मैरिज। ठीक है, तो फर्स्ट अंतर आता है सही और फासिद मैरिज में। पहला अंतर क्या है कि वैध विवाह प्रारंभ से ही वैध होता है और मान्य विवाह होता है, वैलिड मैरिज होती है। यानी ये विवाह जब विवाह की सारी शर्तें पूर्ण कर दिए कर दी जाती है और कोई विधिक निषेध नहीं हो, लीगल प्रोहिबिशन नहीं हो, तो ऐसी मैरिज क्या होती है? वैध विवाह होती है या सही मैरिज होती है। और ये प्रारंभ से लेके अंत तक वैध और मान्य होती है। जबकि इरेगुलर या अनियमित विवाह क्या होते हैं? प्रारंभ में वे अवैध होता है, वह मान्य नहीं होता, लेकिन जब उस अवैधता को दूर कर दिया जाता है या जो निषेध था, जो प्रोहिबिशन था उसमें, अगर उस प्रोहिबिशन को कम कर दिया जाता है या उसको हटा दिया जाता है, तो वो इरेगुलर मैरिज क्या बन जाती है? वो वैलिड मैरिज में चेंज हो जाती है। अनियमित विवाह यानी प्रारंभ में वैलिड नहीं था, जब वो लीगल प्रोहिबिशन या जो भी उसमें रुकावट आ रही थी वैलिड बनने में, अगर उस रुकावट को दूर कर दिया जाता है तो ऐसी मैरिज क्या हो जाती है? ऐसी मैरिज वैलिड मैरिज हो जाती है। सेकंड अंतर क्या आता है? सेकंड अंतर आता है कि वैध विवाह के परिणाम स्वरूप पति व पत्नी के अधिकारों और दायित्व का उद्भव हो जाता है। यानी वैलिड मैरिज में पति और पत्नी के अधिकार और दायित्व जैसे ही विवाह होता है, जैसे ही मैरिज होती है, तुरंत उत्पन्न हो जाते हैं। उनकी उनके राइट्स क्या होंगे, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होगी, जैसे ही मैरिज पूर्ण होती है वो उत्पन्न हो जाते हैं, चाहे पक्षकारों के बीच में रिलेशन बना हो या नहीं बना हो। लेकिन इरेगुलर मैरिज या अमान्य या फासिद मैरिज के परिणाम स्वरूप पक्षकारों में अधिकार और दायित्व उत्पन्न नहीं होते जब तक कि विवाह के पक्षकारों में रिलेशन ना बना हो, यानी जब रिलेशन बन जाता है तो उनमें अधिकार दायित्व उत्पन्न हो जाते हैं। थर्ड अंतर आता है कि वैध विवाह का विच्छेद, वैधपूर्ण विवाह विच्छेद को सभी औपचारिकताओं की पूर्ति के उपरांत ही हो सकता है। यानी जो वैलिड मैरिज होती है, वैलिड मैरिज होती है उसका में डाइवोर्स कब हो, होता है, डाइवोर्स कब होता है? तो डाइवोर्स, डाइवोर्स करने के लिए जो औपचारिकता या जो फॉर्मेलिटीज़ पूरी करनी होती है, उन सब फॉर्मेलिटीज़ के पूरा होने के बाद में ही पक्षकारों के बीच में डाइवोर्स हो सकता है। जबकि इर्रेगुलर मैरिज में विवाह का विच्छेद किसी भी पक्षकार द्वारा तलाक के मात्र उच्चारण से किया जा सकता है। यानी जो इरेगुलर मैरिज है उसमें किसी भी पक्षकार द्वारा, यानी कोई भी पक्षकार अगर उस शर्त को पूरा नहीं करे या वो सिर्फ उच्चारण कर दे कि मैं इस विवाह को नहीं मानता, तो वो विवाह विच्छेद या डाइवोर्स हो जाता है। फोर्थ अंतर आता है कि वैलिड मैरिज में पक्षकार एक दूसरे के संपत्ति के उत्तराधिकारी हो जाते हैं। जब अधिकार आता है, दायित्व भी आता है, तो संपत्ति भी क्या है, वो जैसे ही मैरिज होती है तो दोनों की संपत्ति हो जाती है। यानी एक दूसरे, मान लो हस्बैंड की संपत्ति है तो पत्नी उसकी उत्तराधिकारी हो जाती, और अगर पत्नी की संपत्ति है तो पति उसका उत्तराधिकारी हो जाते हैं, यानी वो परस्पर एक दूसरे के उत्तराधिकारी हो जाते हैं। ठीक है, जबकि इरेगुलर मैरिज में पक्षकारों में समाकर समागम हो जाने पर भी एक दूसरे के वो उत्तराधिकारी नहीं होते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पर वो विधिक निषेध उपस्थित होता है। जो इरेगुलर मैरिज है, जब तक वो वैलिड मैरिज में कन्वर्ट नहीं होती तब तक पक्षकार, विवाह के जो पक्षकार होते हैं वो परस्पर एक दूसरे के उत्तराधिकारी नहीं होते हैं। नेक्स्ट अंतर आता है कि जो वैध विवाह है या जो सही विवाह है उसमें पति की मृत्यु होने के कारण विवाह विच्छेद होने पर भी पत्नी की को इद्दत की अवधि कितनी गुजारनी पड़ती है? चार महीने दस दिन। यानी जो सही या वैध विवाह है और उस विवाह में अगर किसी लेडी का हस्बैंड, लेडी के हस्बैंड की डेथ हो जाती है तो पत्नी को प्रतीक्षा काल की अवधि यानी इद्दत की अवधि कितनी गुजारनी पड़ेगी? चार महीने दस दिन गुजारनी होती है। और जबकि इर्रेगुलर मैरिज है तो वहाँ पर पति की मृत्यु होने पर जो नेचुरल रूप से क्या है, डाइवोर्स हो जाता है, वहाँ पे इद्दत की अवधि कितनी होगी? तीन मासिक धर्म यानी तीन चंद्रमास, तीन महीने तक ही उसको इद्दत की अवधि गुजारनी होगी। नेक्स्ट एक इसमें अंतर आता है कि डाइवोर्स होता है, वैध विवाह हुआ और पक्षकारों का डाइवोर्स हो गया। डाइवोर्स होने पर महिला को कितनी इद्दत की अवधि गुजारनी पड़ती है? तीन महीने। कितनी? तीन महीने। और जबकि इरेगुलर मैरिज है और डाइवोर्स हो चुका है तो पत्नी को कितनी इद्दत की अवधि गुजारनी होगी? तीन महीने ही, तीन महीने। परंतु अगर पक्षकारों के बीच में रिलेशन नहीं बना है, मैरिज इरेगुलर थी, पक्षकारों के बीच में रिलेशन नहीं बना है और विवाह विच्छेद, पक्षकारों में विवाह विच्छेद द्वारा डाइवोर्स हो गया या विवाह विच्छेद द्वारा विवाह समाप्त हो गया, तो पत्नी को यानी जो महिला को कितनी इद्दत की अवधि गुजारनी होगी? महिला को कोई भी इद्दत की अवधि गुजारने की आवश्यकता नहीं है। अगर इरेगुलर मैरिज है और पक्षकारों में रिलेशन नहीं बना है तो पत्नी को इद्दत इद्दत की अवधि बिताने की आवश्यकता ही नहीं है। और अगर रिलेशन बना है फिर डाइवोर्स होता है तो तीन चंद्रमास उसको इद्दत की अवधि गुजारनी है। यानी यहाँ पर पति की डेथ होने पे चार महीने दस दिन है, लेकिन इरेगुलर मैरिज में तीन महीने ही है। और यहाँ पर अगर डाइवोर्स हुआ है तो अवधि कितनी है? तीन महीने है। और यहाँ पर कितनी आएगी? तीन महीने ही आएगी। ठीक है, ठीक है। I hope आपको समझ में आया होगा। अगर कुछ नहीं समझ आया है तो प्लीज़ आप कमेंट कर करके पूछ लीजिएगा। Thank you so much, thank you so much.